आज कल हथां वेच असले फड़ के गीतां वेच बंदे मारनवाले लंडू जे गायक खोदनू सूर बीर कहों देने ते जिन्ना ने सारी जिंदगी असले नू अपनी हिकना लाके अकाल तक्त सैव दी राखी कीती ओ सूर में किसे विरले नौजवान नू याद होने ने उन्नी सो पच्ची वेच अमरसार तो आठ किलो मिट्र दूर पेंड खेयाला वेच जनमे सुबेख सिंग दे परवार कोल सौ एकड़ दे करीब खुली जमीन सी परवारक पिशोकड मसे रंगड़ दा सिर्कलम करनवाले पाई महताव सिंग मीरा कोटनाल जुड़ दा हाक की अते फोटबाल दे इस शांदार खडारी ने ठारा साल दी उमर वेच सौ मीटर दे इंडिया दे रिकार दी बराबरी कर ले सी 1903 वेच खालसा कालज अमरे सर विचो हजाराओं मीदवरा विचो कल्ले ही मिल्टरी आफिसर ट्रेनिंग अकैडमी वास्ते चुने गए फिर दूज्जा विशवियुद 1905 तक बहादरी ना लड़या 1908 तालीदी कशमीर वेच होई कुस पैठ नू ठालवी पाई 1902 वेच चीनिया नाल होई जंग तनो मनो हेकडा के लड़ी 1905 वेच पाकस्तान नाल जंग शुरू ही होई सी के हाजी पीर ते मोर्चे ते डटे होई इस जर्नायाल नू बिंडो टेलीग्राम आ गया के पिता पगवान सेंग जी पूरे हो गए ने छुटी या सानी नाल मिल सक दी सी पर सुनेहे वाला कागज अपनी जेब वेच पाके जनरल सुबेग सेंग जी वापस अपने मूर्चे वेच डट गए जंग मुकी मगरो जदो बाकिया नू एस गालदा पता लगा था ओ हरान रह गए जंग मगरो माता सरदार नी प्रीतम कौर जी नू होंसला देनले पिंड पुझ गए मा ने एक वारिवी पो तनाल गिला नहीं कीता के बाप मोय ते क्यों नहीं अप्ड़या श्याद टिडो जण में दे सुबा आते फितरत तो चंगी तरा वाकफ सी नी सो कतर दी बंगला देश दी लडाई वेच बिरगेडियर रैंक ताक दे अफसर हुंदे हुए शा बेग नाम दे मुस्लिम नाजवान वजो विचर के मुटी वहनी नाम दी गुरीला फौज ख़ड़ी कीती ती मुट के सटीक बियOTH बंदी करके एक लख दे क्रीब पाकस्तानी फौजिया को लो हथ्यार सुट वाए 64 तो बाद पाकस्तानी फाउजिया नाल तका नहीं हों दिता अती विशिष्ट सेवा मैडल अते परम विशिष्ट सेवा मैडल जनरल सुबेग सिंग ने अपनी चोलिपवाए मिल्टरी साइंस अते ओपरेशन टैक्टिस दे माहिर इस अफसर ने कई होर महतवपुर्ण आउद्यां थे कम कीता 1922 वेच जनरल सुबेग सिंग जी नू जनरल आफिसर कमांडिंग इन चीफ बना दिता गया अते माद परदेश बिहार अते ओडिसा दा चार्ज जनरल सुबेग सिंग जी दे हवाले कर दिता गया 1933 वेच इंद्रा गांडी ने हुकम दिता कि फौज उस दे राज सी दुश्मन जया परकाश नराइन नू गरिफतार करे क्योंकि लोकल पुलस बागी हो चुकी सी थे इंद्रा गांडी दा हुकम नहीं मान रही सी जनरल सुबेग सिंग जी ने एक इंद्या हुया साफ ना कर दिती के फौज राज सी कमा विच दखल नहीं दे सक दी कदेवी नहन ना सुन वाली इंद्रा गांडी ने गुसा खा के शबेग सिंग जी नू ममूली 25 रुपे दे गिफ्ट लेंदे दोश लाके बिना सिर पैर दे केस विच फसादिता फिर शुरू हुया इस बहादर अफसर नू पैर पैर ते जलील करन दा सिलसिला शबेग सिंग जी नू बेज़त करन खातर किनने सारे जूनियर अफसर तरक्की दे के शबेग सिंग जी तो सीनियर बना दिते गए शबेग सिंग जी नू बांदी तरक्की तो जान बुझ के वंज्या रख्या गया सगु गिनी मिथी साज़श तहत करप्शन दे इस मकदमे नू रटायर्मेंट तक दी तरीक एक मैई 1976 तक लमकाया गया अजे वी बासना कीती होर जलील करनली रटायर्मेंट तो एन एक दिन पहला ती अपरैल 1976 नू ही बिना अदालत दा फैसला उडिक्या नौकरी तो डिसमेस वी कर देता एक देश नू समर्पित फोजी जर्नेल वास्ते इस तो नमोशी वाली गाल की हो सकती सी इस से दुरान पतनी कैंसर ते होर बमारियां दा शिकार हो गई ते बच्चेयां दी पड़ाईवी बुरी तरा प्रबावित होई आखर जमीर ते डूंगिया सटां खांदे माजे दे इस जर्नेल दा मलाप उस जर्नेल नल होया जड़ा सरीर कमाओत नू तो च जानदा सी साथ जून 1984 नू दपैरे बारा कू वजे जनरल सबेग सेंग जी दी मृतक देनू रसिया नाल बन के शिरी अकाल तक्त सेव तो तू के बार कड़े आ गया पहला मृतक देनू लता मार मार के रज के बेईचत कीता फिर रसिया बजी लाश नाल फोटवा मी खचाईया अजीब इतिफाक एसी जिस फौजी जर्नायल ने बंगला देश दी जंग वेच नबे हजार दे करीब दुश्मन दे सपाईया हत्थों थियार सुटवा के वी उनना दे फौजी मानसन मानदा पूरा ख्याल रख्या उसे दी खुदी लाश उसे दे मैक में वालेया राज र अज बैरामेच मदोली एक होर अजीब इतिफाक एवी सी के करप्शन दे जिस दोशनू अदार बना के फौज विचो बे इज़त करके कड़े आ गया सी उससे केस विचो सप्रीम कोट ने मगरो बाइज़त बरी कर जिता पर जिस तरह आख्या जन्दा है जिस्टिस डिले इ काफी देर हो चुकी सी ए बागी दुनियावी अदाल्त दा मखाल उडाउदा होया काफी दूर जा चुका सी आखर कौम दी अनक दी कातर जिंदगी नू हस के ठोकर मारनवाला बागी आखरी लडाई वेच वी विरोतियानू बुरी तरह मात दे गया सी जिस्टिस मा घकत दाना बाग्एग